Hello guys, welcome to ride with bike Rajat YouTube channel. दोस्तों ये वीडियो होने वाला है ऑटो न्यूज़ एंड अपडेट के बारे में, जिस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कौन कौन सी बाइक आपको अगस्त से लेकर अक्टूबर तक लॉन्च होते हुए दिख जाएगी। और जो भी ये मैं बाइक बताऊंगा या स्कूटर बताऊंगा, ये पूरा आपको कंफर्म है कि ये लॉन्च होने वाली है। लॉन्च का किसी किसी का डेट भी आउट हो चुका है, बुकिंग भी स्टार्ट हो चुका है, जिसके बारे में इस वीडियो में आपको जानने को मिल जाएगा। उसके बाद ही आपको ये भी बताऊँगा कि अभी से लेकर जो इस साल के एंड तक और कौन कौन सी बाइक आपको लॉन्च होते हुए दिख जाएगी। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं उस बाइक कंपनी के बारे में बताने वाला हूं जिसको देश और विदेश की दोनों की मीडिया कवर करती है, रॉयल इनफील्ड। जी दोस्तों, रॉयल इनफील्ड की क्लासिक 350 नेक्स्ट जनरेशन को 31 अगस्त के दिन लॉन्च किया जाने वाला है। ये ऑफिशियल आउट हो चुका है, जिस पे मैंने एक लाइव वीडियो भी बनाया हुआ था। जब भी ये अपडेट आया था उसके दो मिनट के अंदर मैं लाइव आके आप लोगों को अपडेट किया था। तो लाइव भी आप देखा कीजिए, जब भी मैं चैनल पर आता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट देने, अपडेट देने के लिए ही लाइव आता हूँ। तो आप डेट याद कर लीजिए, Royal Enfield next generation Classic 350 को 31 अगस्त के दिन लॉन्च किया जाएगा इसी साल, यानी इस मंथ में ही। और दोस्तों इसका बुकिंग भी स्टार्ट हो चुका है, ये अनऑफिशियल बुकिंग है, कुछ कुछ डीलरशिप इसकी बुकिंग भी ले रहे हैं। बुकिंग अमाउंट दस हज़ार से लेकर बीस हज़ार रुपये तक की है। तो यानी अब अगर आपको क्लासिक नेक्स्ट जनरेशन 350 चाहिए तो आप जाके अपने शोरूम में पता कर सकते हैं डीलरशिप के पास, वहाँ से आप टोकन राशि दस से बीस हज़ार रुपये देकर बुक कर सकते हैं। और जब ये बाइक आपको लॉन्च होगी तो आप जो भी पहले से बुक किए रहेंगे उनको पहले ही कंपनी प्रायोरिटी देगी, उनको पहले ये चीज़ डिलीवर किया जाएगा। सेकंड नंबर पे उस बाइक के बारे में हम बात करने वाले हैं जो कि आपको 125 सीसी के सेगमेंट में ऐसा फीचर किसी भी बाइक में देखने को नहीं मिलता है। तो जी दोस्तों उसका नाम है हीरो का ग्लैमर एक्सटेक, जो कि रिसेंटली लॉन्च किया गया है। बट यहाँ पे मैं आप लोगों को एक चीज़ और बता दूँ, इसमें अभी जो आपको मिलता है ड्रम ब्रेक, जिसमें आपको ग्रे और ब्लू स्टिकर वाला बाइक देखने को मिलता है। और सेकेंड जो अभी लॉन्च हो चुका है वो है ग्लोसी ब्लैक, जिसमें आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलता है। बट इसके जो आप इंस्टाग्राम पर जाएँ तो यहाँ पर देख सकते हैं कि वो हीरो ने एक ऑफर निकाला है जो कि नौ तारीख को वो डिस्क्लोज करेंगे, वह फाइनल रिजल्ट आउट करेंगे। उसमें एक उनके तरफ से भी एक इमेज की आउट किया गया है जो कि ग्लैमर एक्सटेक का है, जिसमें आपको ब्लू स्टिकरिंग देखने को मिलता है। और इससे पहले भी जब इसका इमेज आउट हुआ था, जब ये ग्लैमर एक्सटेक लॉन्च नहीं हुई थी, उस टाइम भी जो इसका इमेज आउट हुआ था उसमें तीन कलर ऑप्शन देखने को मिलता है। बट अभी कंपनी ने दो कलर को ही लॉन्च किया है। इसको स्पेशल एडिशन बोल के इसको लॉन्च किया जाएगा, जो कि ब्लू स्टिकर में देखने को मिलेगा। इसमें आपको सिंगल डिस्क ब्रेक के साथ ये देखने को मिल सकता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। हो सकता है कि इसमें शायद डुअल डिस्क दे सकते हैं, बट ये फिफ्टी फिफ्टी चांस है। अभी इस पर कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं है। ये मेरे तरफ से ऐसा अनुभव लग रहा है कि डुअल डिस्क के साथ भी शायद इसको लॉन्च किया जा सकता है। तो इसको लॉन्च होने का टाइम इसी मंथ में आपको देखने को मिल जाएगा। ये शायद नौ से या उन्नीस तारीख को इसको लॉन्च कर दिया जाएगा। तो ये सेकंड अपडेट हो गया हीरो की ग्लैमर एक्सटेक का स्पेशल एडिशन आने वाला है। थर्ड नंबर पर जो बाइक कंपनी है उसके लिए काफ़ी यंगस्टर लोग दीवाने हो चुके हैं, यहाँ तक कि लड़कियाँ भी उस बाइक को ज़्यादा करके पसंद करती है। तो जी दोस्तों, उस बाइक कंपनी का नाम है के टी एम। के टी एम की आर सी सीरीज़ में तीन बाइक आने वाली है, K T M R C three ninety, K T M R C two hundred और K T M R C one twenty five. इसका ऑफिशियल जब ये कंपनी ने लाइव किया था उससे ये इमेज लीक हुआ था, तो वहीं से ये अपडेट मिला हुआ है कि ये आने वाली है। इसका भी वीडियो मैंने बनाया हुआ है, तो आप लोग जाके देख सकते हैं। उसमें मैंने बताया कि क्या कुछ इसमें मिल रहा है और ये इमेज कैसे आउट हुआ था, कब आउट हुआ था। तो ये आप कंफर्म मान लीजिए कि ये के टी एम आर सी आपको देखने को मिलने वाली है। इसको भी शायद आप मान के चलिए कि इस अगस्त तक इसको भी लॉन्च किया जा सकता है, क्योंकि इस पे जो कंपनी है एक बार अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे लाइव आके इसको अपडेट कर दिया था, बट उन्होंने हाल ही में जब उनको पता चला कि वो लाइव आ चुके हैं तो उनको ये डिलीट करना पड़ा था। तो ये आप मान के चलिए कि इसको अगस्त तक में भी लॉन्च कर सकती है के टी एम। फोर्थ नंबर पे हम बात करने वाले हैं एक ऐसे स्कूटर के बारे में जिस कंपनी का वर्ल्ड में सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है। जी दोस्तों, ये एक इलेक्ट्रिक स्कूटर है जिसका नाम है ola. Ola electric scooter का ऑफिशियल लॉन्च डेट आउट हो चुका है, जो कि 15 अगस्त को ये बाइक को, इस स्कूटर को लॉन्च किया जाने वाला है और इसकी बुकिंग भी स्टार्ट हो चुकी है काफ़ी टाइम पहले, जिसको आप फोर डबल नाइन से इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके बुक कर सकते हैं। नेक्स्ट नंबर पर जो है वो भी एक इलेक्ट्रिक स्कूटर होने वाली है, जो कि ये सिंपल एनर्जी की तरफ से simple one electric scooter का नाम है। पहले इसका नाम था मार्क टू, बट इसको ऑफिशियली अब simple one नाम दे दिया गया है। इसको भी 15 अगस्त के दिन लॉन्च किया जाने वाला है और 15 अगस्त से ही इसकी बुकिंग को भी लेने वाली है कंपनी। नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करें तो नेक्स्ट हमारा होने वाला है कावासाकी। कावासाकी का अभी निंजा 300 इंडियन मार्केट में देखने को मिलता है और इससे भी कम प्राइस में एक और बाइक आने वाली है जो कि रेट्रो स्टाइल में होने वाली है, कावासाकी की डब्ल्यू वन सेवन फाइव। ये दो सौ सी सी की बाइक होने वाली है। इस बाइक को कावासाकी दिवाली के टाइम लॉन्च करने वाली है। इस पर भी मैंने फुल डिटेल्स वीडियो बनाया हुआ है, तो उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, तो आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करें तो ये होने वाली है यामाहा की तरफ से, जिसको कुछ टाइम पहले स्पॉट आउट किया गया था, बट अब ऐसा बताया जा रहा है कि इसको अक्टूबर में लॉन्च किया जाने वाला है। जी दोस्तों, उस बाइक का नाम है R one five V four. ये आपको इस साल अक्टूबर में लॉन्च होते हुए दिख जाएगी। ये जो न्यू जनरेशन की R one five V four आने वाली है, ये आर सेवन से इंस्पायर्ड है, वैसा ही लुक आपको इस बाइक में देखने को मिल सकता है। रियर में कुछ खास चेंज आपको इस बाइक में देखने को नहीं मिलेगा, बट हाँ, ग्राफिक्स और न्यू कलर में ये बाइक आने वाली है और इसका जो फ्रंट हेडलाइट है वो आर सेवन जैसा ही लुक इस बाइक में देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, जो भी मैं बाइक के बारे में बता रहा हूँ ये कंफर्म है कि आपको इस साल लॉन्च होते हुए दिख जाएगी, बट इसका जो ऑफिशियल डेट है लॉन्चिंग को लेकर वो आउट नहीं हुआ है, तो आप बिल्कुल भी ये ना सोचें कि ये नेक्स्ट ईयर में लॉन्च होगी। जो भी मैं बाइक बता रहा हूँ ये आपको इस साल 3 से 4 महीने के अंदर देखने को मिलने वाली है। नेक्स्ट जो बाइक के बारे में बात करने वाले हैं वो है बजाज की तरफ से, बजाज की पल्सर टू फिफ्टी एफ। ये दो सौ पचास सी सी की सेगमेंट में फेयरिंग वाली बाइक होने वाली है बजाज की तरफ से, जिसमें आपको न्यू ग्राफिक्स और न्यू कलर देखने को मिलने वाला है और इसमें हेडलाइट में भी चेंज किया जाने वाला है।
वहीं इसके लॉन्चिंग की बात करें तो कंपनी सितंबर तक इसको इंडियन मार्केट में लॉन्च कर सकती है। तो चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो ये होने वाली है होंडा की तरफ से एक एडवेंचर बाइक, होंडा की आने वाली एन एक्स टू हंड्रेड, जो कि एक दो सौ सीसी की एडवेंचर बाइक होने वाली है होंडा की तरफ से। ये होंडा हॉर्नेट 2.0 वर्जन पे बेस होने वाली है। इसमें आपको सेम आपको एलईडी हेडलाइट देखने को मिलेगा और आपके हैंडल में हैंडल गार्ड देखने को मिलेगा और वहीं पे इंडिकेटर भी देखने को मिलेगा। साथ ही इसमें सीट में भी आपको काफ़ी ट्यूरिंग वाला सीट देखने को मिलने वाला है। तो इसका जो ऑफिशियल लॉन्च डेट है वो 19 अगस्त को है, मतलब इस मंथ में 19 तारीख को इस बाइक को लॉन्च किया जाने वाला है। नेक्स्ट के बारे में बात करें तो नेक्स्ट में आपको होंडा का ही एक इलेक्ट्रिक स्कूटर देखने को मिलने वाला है इस साल के एंड तक, जिस इलेक्ट्रिक स्कूटर का नाम है you go. You go करके एक होंडा इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च करने वाली है इस साल के एंड में। वहीं इस इलेक्ट्रिक स्कूटर का कुछ डिटेल्स भी आउट हुआ है। इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में आपको 133 किलोमीटर का रेंज मिलने वाला है और वहीं इसका ex showroom price approx 92 के तक होने वाला है। नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करें तो ये होने वाली है बजाज की तरफ से, जो कि डोमिनार 250। इसमें आपको एक चेंज देखने को मिलने वाला है, सिर्फ इसमें कलर और न्यू ग्राफिक्स ऐड किया गया है। इसमें आपको तीन कलर ऑप्शन देखने को मिलने वाला है, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख सकते हैं। रेड का एक कॉम्बिनेशन मिलेगा, एक ऑरेंज का आपको कॉम्बिनेशन देखने को मिलने वाला है और एक ब्लैक का। और बाकी इसमें जो मैकेनिकल चेंज है उसमें कोई भी चेंज नहीं किया गया है, इसमें सिर्फ वही आपको कलर देखने को मिलने वाला है। सेम प्राइस रखा गया है वन पॉइंट फिफ्टी फोर लाख। और इसका जो लॉन्च करने का कारण ये है कि इसमें जो कंपनी का सेल होता था 250 सीसी का जो डोमिनार है उसका सेल थोड़ा सा कम था, इसके वजह से लोगों को अट्रैक्ट, अट्रैक्ट करने के लिए बजाज ने इसमें न्यू ग्राफिक्स और कलर ऐड किया है। बाकी इसमें और भी कोई चेंज नहीं है। नेक्स्ट जो होने वाली है वो एक स्कूटर होने वाली जो कि यामाहा की तरफ से आने वाली है इंडियन मार्केट में। इंडियन मार्केट में अभी यामाहा की जेड आर एक पावरफुल स्कूटर है बस, बट इससे भी एक पावरफुल स्कूटर आने वाली है जो R one five B, R one five पे बेस होने वाली है। उस स्कूटर का नाम है स्नाइपर वन डबल फाइव। इसमें आपको सेम लुक आर वन जैसा ही देखने को मिलने वाला है। इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है पहले, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। बट अब ये इंटरनेशनल मार्केट में लॉन्च हो चुकी है, बट इसको इंडियन मार्केट में भी यामाहा लॉन्च करने की तैयारी में लगी हुई है। बताया ऐसा जा रहा है कि इस साल के एंड तक इसको इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया जाएगा, जो कि ये एक आर वन फाइव जैसा ही इसका लुक देखने में नज़र आता है। आप इसको स्कूटर बोलिए या बाइक बोलिए, इसमें जो कि है आपको परफॉर्मेंस बाइक जैसा ही देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों फाइनली अब हम बात करते हैं कुछ अपडेट के बारे में, कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में, जिससे आप उस इन्फॉर्मेशन को पा के अपडेट रह सकें। तो सबसे पहला अपडेट मैं आप लोगों को बता दूं होंडा की तरफ से, जो कि होंडा एक्स ब्लेड को ऑरेंज कलर में न्यू ग्राफिक्स के साथ लॉन्च किया गया है। इसमें सिर्फ ऑरेंज कलर को ही ऐड किया गया है और भी कोई मैकेनिकली चेंज इसमें नहीं किया गया है। वहीं सेकेंड अपडेट है होंडा की तरफ से ही होंडा की एस पी वन में भी आपको न्यू कलर न्यू ग्राफिक्स देखने को मिल जाएगा। ये दोनों वीडियो आपको कुछ टाइम बाद मेरे ही चैनल पर देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें तो जो कि है टीवीएस की 125 सीसी की एक बाइक आने वाली है इस साल के एंड तक। जैसा कि आप मान कर चल सकते हैं कि टीवीएस की फ्यूरो 125 हो सकती है क्योंकि इसका रजिस्ट्रेशन काफ़ी टाइम हो चुका है। तो अब ऐसा अपडेट आ रहा है कि टीवीएस की 125 सीसी की बाइक आने वाली है। तो 90 परसेंट चांस है कि ये टीवीएस की फ्यूरो 125 होने वाली है। वहीं बजाज की भी एक बाइक आने वाली है 125 सीसी की बजाज कैलिबर करके, इसका भी रजिस्ट्रेशन हो चुका है, इस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है। तो 125 सीसी की ये दोनों टीवीएस की फ्यूरो 125 और बजाज कैलिपर 125 में काफ़ी तगड़ा टक्कर होने वाला है और ये जो दोनों बाइक है इस साल के एंड तक लॉन्च कर दिया जाएगा। दोस्तों और एक तगड़ा अपडेट बताता हूँ जो कि यामाहा की तरफ से है। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि Yamaha X S R one double five को इंडियन मार्केट में नहीं लॉन्च किया जाने वाला है। इस पर यामाहा की तरफ से ऑफिशियल अपडेट, इस ऑफिशियल स्टेटमेंट आ चुका है। इस पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ पे ये क्लियर हो गया है कि इसको इंडियन मार्केट में नहीं लॉन्च किया गया है, नहीं लॉन्च किया जाएगा। बट उसी टाइम एक अपडेट जारी किया गया था ऑफिशियल ही कि अब आने वाले कुछ टाइम बाद यामाहा एक्स जेड एक्स जो न्यू बाइक लॉन्च की है उस पर ही आपको कुछ वेरिएंट देखने को मिलने वाला है। इसका एक हिंट मिल चुका है क्योंकि यामाहा कुछ टाइम पहले एफ जेड एक्स पे एक कैंपेन निकाली थी जिसमें काफ़ी सारे जो ऑटोमोबाइल डिज़ाइनर होते हैं वो अपने कंसेप्ट शो करते हैं। तो काफ़ी सारा इसमें कंसेप्ट को शो शो किया गया था। काफ़ी सारे लोग यामाहा को पोस्ट करके उन्होंने अपने बाइक के डिज़ाइन को एफ जेड एक्स में ही बाइक के डिज़ाइन को उन्होंने यामाहा को सेंड किया था। बट काफ़ी सारे डिज़ाइन में से यामाहा ने तीन को सेलेक्ट किया है और उन्होंने ऐसा वहाँ पे कमेंट किया था, पोस्ट किया था कि वो बोल रहे थे कि ये आने वाले टाइम में आपको इंडियन मार्केट में रियल में देखने को मिल सकती है। कब तक देखने को मिल सकती है इस पर उन्होंने कुछ नहीं बताया, बट आप मान के चलिए कि अगले साल तक आपको एफ जेड एक्स सीरीज़ में ही कुछ और वेरिएंट देखने को मिल सकता है, जैसे स्क्लेमर देखने को मिल सकता है या ट्यूरिंग का एडवेंचर टाइप का आपको एफ जेड एक्स में देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ अपडेट है यामाहा की तरफ से। और एक अपडेट है जो कि रॉयल इनफील्ड की तरफ से है। रॉयल इनफील्ड की हंटर 350 को इस साल के एंड तक लॉन्च कर दिया जाएगा। जैसा कि आप सभी को पता होगा रॉयल एनफील्ड हर चार महीने पर अपनी एक बाइक को लॉन्च करती है। अभी वो अगस्त में एक बाइक को लॉन्च कर रही है, उसके बाद आपको दिसंबर में आपको एक न्यू हंटर 350 देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थे ऑटो न्यूज़ और अपडेट को लेकर एक स्पेशल वीडियो आप सभी को अपडेट करने के लिए। और ऐसे ही बाइक रिलेटेड न्यूज़ अपडेट से अपडेट रहने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर अपडेट कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं, या आप मेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर है जो कि मैं यूट्यूब से पहले वहाँ पर सारा जो अपडेट होता है वो अपडेट कर देता हूँ। तो ऐसे ही बाइक रिलेटेड न्यूज़ के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए राइड विथ बाइक।